अस्सलाम वालेकुम, welcome to JS weekly. Hope so आप सब ठीक ठाक होंगे। आज जो मैं नावल शुरू करने लगी हूँ उसका नाम है Manzil e Ishq और ये पेश किया जा रहा है आर्यन कुड़ी की फरमाइश पे। आप सबसे रिक्वेस्ट है काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट्स में अपनी राय पेश किया करें। इसी के साथ साथ Facebook page JSWeekly है, वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं अब नावल। नावल Manzil e Ishq, जिनकी राइटर हैं हरम शाह। ये क्या है उस्मान मलिक, जवाब चाहिए मुझे इसका। वजदान खान उस वक्त उस्मान मलिक के साथ उसके ऑफिस में बैठा बातें कर रहा था जब अचानक इशाल ने वहां आकर एक कागज़ उस्मान की जानिब फेंका और गुस्से से फंकारी। क्या हुआ इशाल? वजदान ने परेशानी से पूछा। ये तो आप इस शख्स से पूछे भाई कि क्यों इसने एक मजलूम लड़की रिदा को तेरह साल से कैद कर रखा है और यही नहीं वो इतने सालों से इसकी कैद में टॉर्चर सह रही है। इशाल ने मुट्ठियां भींचते हुए कहा। अपनी पहली बीवी का जिक्र सुनकर उस्मान बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा जब्त किए हुए था। वो भला कैसे भूल सकता था कि वो औरत उसके बच्चे की कातिल थी और हमना की भी जान लेने की पूरी कोशिश की थी उसने। इसीलिए तो उस्मान ने तेरह साल से उसकी ज़िंदगी जहन्नुम बनाई हुई थी। उस्मान अपनी जगह से उठा और इशाल के सामने आया। मैं तुम्हें जवाब दे नहीं हूँ, वो औरत मेरी मुजरिम है, जो मर्जी करूँ मैं उसके साथ, तुम अपने काम से काम रखो। उस्मान ने इंतहाई ज़्यादा सफाकी से कहने पर इशाल ने बगैर सोचे समझे उसका गरेबान पकड़ा। तुम्हें कोई हक नहीं बनता किसी पर इस तरह से जुल्म करने का। उसे तुम मेरी वार्निंग समझो और उसे आज़ाद कर दो, वरना तुम जानते नहीं कि मैं क्या कर सकती हूँ। इशाल को गुस्से में देखकर वजदान आगे बढ़ा और उसे उस्मान से दूर किया। मुझसे तो तुम भी वाकिफ नहीं हो लड़की, मेरे मामले से दूर रहो वरना तुम्हारी जान लेने से पहले तुम्हें वार्निंग भी नहीं दूंगा। उस्मान उस्मान की बात पर वजदान ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसका गुस्सा दूर करना चाहा। तुम दोनों को इत्मीनान से बैठकर बात करनी चाहिए, वजदान ने ताकीद करना चाही, जिससे इशाल नज़रअंदाज करते दोबारा उस्मान के करीब हुई थी। दो दिन का वक्त दे रही हूँ मैं तुम्हें, दो दिन में वो लड़की आज़ाद होनी चाहिए, वरना तुम्हारी ये सच्चाई दुनिया को दिखाकर तुम्हारा जो बेहतरीन हुक्मरान वाला इमेज है ना, मिट्टी में मिला दूंगी। तुम्हारे खिलाफ हर सबूत है मेरे पास, याद रखना ये। इशाल अपनी बात कहकर वहां से जाने लगी। तुम चाहे कुछ भी कर लो, उस लड़की को ना मैं आज़ादी दूंगा और ना ही मौत, और अगर तुम मेरे रास्ते में आई तो तुम्हें ज़रूर आज़ाद कर दूंगा। इशाल एक पल को उसकी बात सुनने के लिए रुकी और फिर वहाँ से कोई जवाब दिए बगैर वहाँ से चली गई। इशाल के जाते ही वजदान गुस्से से उसकी जानिब बढ़ा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मलिक मेरी बहन से इस तरह से बात करने की, उसे धमकी देने की? उस्मान के होंठों पर बस एक तंजिया मुस्कान आई। मैं तुम्हें भी यही धमकी दूंगा दोस्त, अपनी बहन को मेरे मामले से दूर रखो वरना अच्छा नहीं होगा। इतना कहकर उस्मान वहां से जा चुका था। वो जानता था कि वजदान उसकी धमकी को संजीदगी से लेगा, क्योंकि वो मलिक को अच्छी तरह से जानता था, लेकिन उनकी ज़िंदगियों में आने वाले तूफान से कोई भी बाखबर नहीं था।
इस वाक़े को गुजरे दो दिन हो गए थे। वजदान ने इशाल को समझाना चाहा था कि वो उस्मान के मामले से दूर है, लेकिन इशाल ने कभी किसी की सुनी ही कहाँ थी। लेकिन वजदान को उस्मान की कोई फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि वो जानता था कि उस्मान ने जो कहा था वो महज एक धमकी थी। वो वजदान का बहुत अच्छा दोस्त होने के साथ साथ जरिश की बहन का शोहर भी था, तो भला कैसे वो इशाल को नुकसान पहुंचा सकता था। वजदान, आपको पता है अभी इशाल का फ़ोन आया, वो एक्सपेक्ट कर रही है मैं फिर से मामी बनने वाली हूँ। जरिश ने कमरे में दाखिल होते ही खुशी से कहा तो वजदान अपनी सोचों को झटक कर मुस्कुरा दिया। जानता हूँ नूर खान तुमसे पहले साथ मुझे फ़ोन करके बता चुके हैं, लेकिन मैं सोच रहा था कि हम क्यों पीछे रहें, हमें भी तो इशाल को फिर से फुप्पो बनाना चाहिए ना। वजदान की बात पर जरिश सुर्ख होगी तो वो कहका लगाकर हंस दिया। वो सिर्फ उसे सता रहा था, हालांकि ख्वाहिश होने के बावजूद वो मज़ीद बच्चे के बारे में सोच भी नहीं सकता था, क्योंकि उसकी जुड़वा बेटियां हानिया और वानिया के पैदा होने पर डॉक्टर ने बताया था कि फिर से माँ बनना जरिश के लिए ख़तरनाक है और अपनी नूर की ज़िंदगी ख़तरे में डालने से पहले वो मरना पसंद करता। आप ना बहुत बुरे हैं, शर्म करें, अब तो बूढ़े हो गए हैं, जरिश ने लाड से कहा और उसके सीने पर सर रख कर लेट गई। हैरत है, मैं तुम्हें इतनी जल्दी बूढ़ा लगने लगा, जबकि तुम तो आज भी मुझे वैसी ही लगती हो जब सर्दी से बचने के लिए मेरी पनाहों में। जरिश ने फ़ौरन अपना हाथ उसके मुंह पर रखा और अपना चेहरा उसके सीने में छुपा गई। हंसते हुए वजदान उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा तो कुछ देर बाद ही जरिश नींद की वादियों में उतर गई। रात का तकरीबन एक बज रहा था जब वजदान की आंख अपने मोबाइल की आवाज़ पर खुली। उसने मोबाइल उठाकर देखा तो इशाल का मैसेज था। वो मैसेज पढ़कर सातों आसमान वजदान पर एक साथ गिरे। हमारे घर कोई घुस आया है, जल्दी से पुलिस को लेकर आ जाएं भाई। इशाल का मैसेज पढ़कर वजदान जल्दी से उठा और पुलिस को कॉल करके अपनी बंदूक पकड़ी और आकर गाड़ी में बैठा। उसका दिल खौफ से दहल रहा था। इशाल और साद का घर उनके घर से आधे घंटे की दूरी पर था और वजदान ने वो मुसाफत दस मिनट में पूरी की। उसके वहाँ पहुँचते ही पुलिस भी वहाँ पर पहुँच चुकी थी। वजदान ने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुआ, लेकिन सामने का मंजर देखकर वो हज़ारों मौत मरा। सामने ही साद का बेजान वजूद फर्श पर पड़ा था। एक गोली इंतहाई बेरहमी से उसके सर में मारी गई थी। वजदान की नज़र मज़ीद आगे बढ़ी तो खून में लथपथ इशाल को देखकर वो भागकर उसके पास गया और उसका सर अपनी गोद में रखा। वो लोग ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे, ढूंढो उन्हें। इंस्पेक्टर ने घर की हालत देखकर सिपाहियों को हुक्म दिया। इशाल! वजदान ने उसे अपनी बाहों में दबोचा। जाना पहचाना लम्स महसूस करके एक पल को इशाल की आंखें खुली और उसने चंद सांस भरे।
मैं हार गई भाई, मेरे मेराज का ख्याल। इशाल इतना ही बोल पाई और फिर उसकी आंखों के साथ साथ उसकी धड़कनें भी रुक रही थीं। किसने किया ये इशाल? बोलो, किसने किया? इशाल ने चंद गहरे सांस भरे और फिर हल्की सी आवाज़ में बोली, मलिक। वो नाम सुनकर वजदान एक पल को पत्थर का हो गया, लेकिन फिर इशाल की उखड़ती सांसों को देखकर बहुत ज़्यादा बेचैन हुआ। इशाल, नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें। वजदान ने नम आंखों के साथ चिल्लाते हुए इशाल को बाहों में उठाया और बाहर की तरफ भागने लगा, जब उसकी नज़र साद पर पड़ी जिसके बेजान जिस्म के गिर्द खून बिखरा पड़ा था। ऑफिसर, तुम तुम साद को लाओ, हम इन्हें हॉस्पिटल ले जाएंगे, कुछ नहीं होगा इन्हें। वजदान बेचैनी से कह रहा था। ज़िंदगी में पहली बार वो इस कदर बेचैन था कि अपनी बात भी नहीं कर पा रहा था, और होता भी क्यों ना, उसका आखिरी रिश्ता उस वक्त उसकी बाहों में दम तोड़ रहा था। सर प्लीज़, वो दोनों मर चुके हैं। नहीं, कुछ नहीं हुआ मेरी बहन और दोस्त को, सुना तुमने, कुछ नहीं होने दूंगा मैं इन्हें। वजदान रोते हुए चिल्लाया और फिर इशाल का वजूद गाड़ी में डालकर वो साद की जानिब लपका। एक पुलिस वाला ज़ारों की तार रोते हुए पाँच साला मिराज को बाहों में उठाकर वहां लाया। ये बच्चा कमरे में बेड के नीचे छुपा था सर, वहां से मिला मुझे। ये ठीक है बिल्कुल। इंस्पेक्टर ने हाँ में सर हिलाया और वजदान को बेचैन देखकर उसका साथ देने लगा, लेकिन वो सब जानते थे कि सब बेसूद था, वो दोनों ही ये दुनिया छोड़कर जा चुके थे। वजदान खामोशी से बैठा अपने हाथों को देख रहा था। बहुत से आंसू उसकी चौड़ी हथेली को तर कर रहे थे, लेकिन वजदान हर चीज़ से बेनियाज था। दो दिन गुजर चुके थे उन दोनों की मौत को हुए, लेकिन आज भी उसकी आंखों के सामने बस अपनी बहन और दोस्त के खून से लतड़े जिस्म पड़े थे। वजदान! शयान की आवाज़ पर वजदान दहशत के आलम से बाहर आया। किसने किया ये सब? अपनी मुट्ठियां भींचते हुए शायान ने बहुत ज़्यादा सख्ती से पूछा। मलिक। बोलते हुए वजदान की सब्ज आंखें भी गम और गुस्से की शिद्दत से नम हुई थीं। नहीं वजदान, वो उस्मान नहीं हो सकता, शायान ने बेयकीनी की कैफियत में कहा। इशाल की ज़ुबान पर उसका नाम था शयान। अभी चंद दिन पहले उसने मेरी बहन को धमकी दी थी कि वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा और उसने जो कहा था कर दिखाया। मैं छोड़ूंगा नहीं उसे। वजदान अपनी जगह से उठकर वहां से जाने लगा तो शयान उसकी जानिब लपका। नहीं वजदान, अभी नहीं, पुलिस को तफ्तीश कर लेने दो। ज़रूरी तो नहीं कि वो मलिक उस्मान ही हो, हमें इतनी जल्दी किसी नतीजे पर नहीं पहुंचना। शयान की बात में मसलहत देखकर वजदान ने हाँ में सर हिलाया। तभी पुलिस इंस्पेक्टर उनसे मिलने के लिए आया। कुछ पता चला? वजदान ने इंस्पेक्टर को देखते ही बेचैनी से पूछा। सर, वहाँ हमें वो गन मिली जिससे दोनों को गोली मारी गई। उस गन पर कातिल की उंगलियों के निशान और शूज़ के प्रिंट्स मिले। इंस्पेक्टर ने पूरी बात बताई तो वजदान के साथ साथ शयान भी बेचैन हुआ। किसकी गन थी वो? इंस्पेक्टर एक पल को हिचकिचाया।
सर, वो गन, उस पर मौजूद फिंगरप्रिंट्स और जूतों के निशान सब उस्मान मलिक के हैं, इसलिए हम उन्हें अरेस्ट करने आए हैं। शयान ने हैरत से इंस्पेक्टर को देखा, जबकि वजदान ये सुनकर रुका नहीं। बाहर आकर वो सीधा मेहमानों में खड़े उस्मान के पास गया और उसका गिरेबान हाथों में दबोचा। कातिल, क्यों किया तुमने ऐसा? बोलो, क्यों ली मेरी बहन और दोस्त की जान? बोलो, क्यों? चिल्लाते हुए वजदान ने कई मुक्के उस्मान के मुंह पर मारे। नहीं वजदान, मेरी बात सुनो, ये झूठ है, इल्ज़ाम है मुझ पर। उस्मान कहने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वजदान कुछ भी सुने बगैर उसे मार रहा था। हमना, जानान और सरीर साइड पर खड़ी हैरत से ये मंजर देख रही थी। तभी शयान आगे बढ़ा और वजदान को पकड़कर उस्मान से दूर किया। इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर उस्मान को हथकड़ी पहनाई। मिस्टर उस्मान मलिक, आपको कैप्टन साद रफ़ीक और उनकी बीवी के कत्ल के जुर्म में अरेस्ट करने का वारंट है मेरे पास। इंस्पेक्टर की बात सुनकर हमना भागकर उनके पास आई। नहीं, ये झूठ है, उस्मान ऐसा नहीं कर सकते, जानती हूँ मैं, आप कहीं नहीं लेके जा सकते मेरे शोर को। हमना ज़ारो कितार रोते हुए कह रही थी और ग्यारह साल सालार सहम कर माँ के साथ लगा हुआ था। मैम प्लीज़ कॉपरेट। इतना कहकर पुलिस वाले उस्मान को वहाँ से लेके, जबकि हमना और सालार रोते हुए उनके पीछे भागते रह गए। आज एक हफ्ते के बाद उस्मान की सुनवाई थी। उस्मान बार बार यही कह रहा था कि उसने कुछ नहीं किया, लेकिन हमना के अलावा किसी को भी उसकी बात पर यकीन नहीं था। सब सबूत उस्मान के ख़िलाफ़ थे। जिस बंदूक से गोली चलाई गई थी वो उस्मान की पर्सनल गन थी। उस पर उस्मान की उंगलियों के निशान थे। इशाल और साद के घर खून में सुने जूतों के निशान भी उस्मान के ही थे। यहाँ तक कि सीसीटीवी में जो गाड़ी उनके घर के बाहर रुकी थी वो भी उस्मान की ही थी। गाड़ी में से निकलने वाले आदमियों के चेहरे ढके हुए थे, लेकिन उस शख्स का हुलिया बिल्कुल उस्मान जैसा था। जज ने उस सुनवाई में कोई सज़ा नहीं सुनाई, क्योंकि उस्मान बहुत बड़ा सियासतदान था, लेकिन सबूतों को देखते हुए जज भी उस्मान पर जुर्म साबित कर चुका था। ये फ़ैसला आने के बाद वो आवाम जो उस्मान मलिक को सबसे अच्छा हुक्मरान, एक मसीहा समझती थी, वही उसके ख़िलाफ़ हो चुकी थी। अगर पूरी दुनिया में किसी को उस्मान पर यकीन था कि वो बेकसूर है तो वो सिर्फ हमना थी, जो उस्मान के जेल जाते ही मुकम्मल तौर पर टूट चुकी थी। वजदान अदालत जाने की तैयारी कर रहा था। आज उस्मान को जज ने उसके किए की सज़ा सुनानी थी। शायान और जानान भी उन्हीं के घर आने वाले थे। वजदान पलटा तो उसकी नज़र ज़रिश पर पड़ी, जो सर झुकाए आंसू बहा रही थी। क्या हुआ ज़रिश? वजदान ने नरमी से पूछा तो ज़रिश उसके कदमों में बैठी और उसके पाँव पकड़ लिए। वजदान ने फ़ौरन झुककर उसके हाथ अपने जूतों से हटाए। ये क्या कर रही हो ज़रिश? वजदान ने बेचैनी से उसे देखा, जो फूट फूट कर रोती हुई फिर से उसके पाँव थाम रही थी। वजदान प्लीज़ उस्मान भाई को माफ़ कर दे, उन्हें सज़ा से बचा लें वजदान, मेरी बहन मर जाएगी।
जरिश फूट फूट कर रोते हुए कह रही थी, वजदान उसके हाथ छोड़े और खड़ा था। और उसने जो मेरी बहन की जान ले ली, उसका क्या जरिश? मेरा आखिरी रिश्ता थी वो, और उस जालिम ने दो नहीं, जरिश तीन जिंदगियाँ ली हैं। वजदान ने गुस्से से कहा और जरिश उठकर बस सर झुकाते हुए रो रही थी। मैं उसे कभी नहीं माफ़ करूँगा जरिश, कभी भी नहीं। वजदान इतना कहकर वहाँ से जाने लगा। मेरी खातिर वजदान, अगर आप मुझसे थोड़ी सी भी मोहब्बत करते हैं तो इस मोहब्बत का वास्ता है आपको। जरिश की बात पर वजदान ने शिकवा कुना निगाहों से उसे देखा। तुम्हें रहम नहीं आता जरिश, कैसे तुम इस बात के लिए मुझे अपनी मोहब्बत का वास्ता दे सकती हो? जरिश ने अपना सर शर्मिंदगी से झुकाया, लेकिन वो भी क्या करती, अपनी बहन को उसके शोहर के बिना पल पल मरते हुए भी तो नहीं देख सकती थी। आप जो कहेंगे वजदान, मैं वही करूँगी, लेकिन प्लीज़ उस्मान भाई को माफ़ कर दें, उन्हें सज़ा से बचा लें, वरना मेरी आप ही मर जाएंगी वजदान। वजदान ने बेबसी से उसे देखा, फिर अपना सर इनकार में हिला दिया। आपको मेरी कसम वजदान। जरीश के इस बात पर वजदान रुका और गुस्से से अपना हाथ शीशे की खिड़की में मारकर शयान को देखा जो बेबसी से खड़ा उन्हें देख रहा था। वो वजदान को क्या कहता, उसकी ज़ुबान पर तो जानान पहले ही अपनी मोहब्बत के वास्ते देकर ताले लगा चुकी थी। तुमने देखा ये क्या कह रही है शयान, इसे कह दो कि मैं इसकी ये बात कभी भी नहीं मानूंगा। वजदान ने गुस्से से कहा तो शयान ने अपना सर झुका लिया। हमना की हालत सच में बहुत ख़राब है वजदान, अगर उस्मान को कुछ हुआ तो वो मर जाएगी, फिर हम सालार से भी उसके माँ बाप को छीन कर उसे मेराज बना देंगे। शयान की बात पर वजदान ने बेयकीनी से उसे देखा। उसने साद की जान ली है शयान, क्या कुछ नहीं किया साद ने तुम्हारे लिए, और आज तुम उसका बदला इस तरह से चुकाओगे उसके कातिल को छोड़कर? वजदान के बेयकीनी से पूछने पर शयान ने अपना सर झुका लिया। अगर मेरी जगह साद होता तो वो भी यही करता। शयान की आवाज़ गम गुस्से से तरती। वजदान ने अब की बार बेबसी से पास पड़ी मेज़ को पटक कर तोड़ दिया। बहुत देर वो गुस्से से चिल्लाता रहा, फिर उसने मुड़कर जरिश को देखा जो सहम कर नम आंखों से उसे देख रही थी। इसके लिए तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा नूर, मुझे इतना बेबस करने के लिए मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। वजदान की बात पर जरिश काम कर रह गई। उसने तड़प कर वजदान के करीब होना चाहा तो वजदान ने अपना हाथ उठाकर उसे वहीं रोक दिया। हमना से कह दो कि मैंने उसके शोहर को अपनी बहन का खून माफ़ किया, लेकिन इसके बाद तुम्हारा या हमारे घर से किसी का भी उस्मान मलिक या उससे जुड़े किसी शख्स से कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा, और अगर तुमने उनसे मिलने की कोशिश की तो जान ले लूँगा अपनी। इतना कहकर वजदान वहाँ से चला गया और शायान ने भी एक निगाह सर झुकाकर रोती हुई जानान को देखा। यही असूल तुम पर भी लागू होंगे जानान, याद रखना। शयान इतना कहकर वहाँ से चला गया और जानान जरिश के गले लगकर फूट फूट कर रो दी थी।
वजदान के केस वापस देने के बाद उस्मान आज़ाद तो हो चुका था, लेकिन उसका पूरा कैरियर, उसकी इज़्ज़त सब खाक में मिल चुका था। जो लोग उसे मसीहा समझते थे, अब वो उनके लिए कातिल बन चुका था और इस बात ने उस्मान मलिक को मुकम्मल तौर पर तोड़ दिया था। उस्मान, हमना ने उसे फूट फूट कर रोते देखा तो तड़प कर उसके पास बैठी थी। उस्मान ने उसका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया। क्या तुम भी बाकी सब की तरह मुझे कातिल समझती हो हमना? हमना ने फ़ौरन इनकार में सर हिला दिया। मैं जानती हूँ उस्मान कि आपने कुछ भी नहीं किया, सारी दुनिया तो क्या, अगर आसमान से फरिश्ता उतर कर भी आप पर उंगली उठाए तो मैं उस पर भी यकीन नहीं करूँगी। आप फ़िक्र मत करें उस्मान, बुरा वक्त है, इंशाअल्लाह टल जाएगा। कोई आपके साथ हो ना हो, मैं और सालार हमेशा आपके साथ हैं। इतना सुनना था उस्मान ने हमना को खुद में भेज लिया। मैं सच में तुम्हारे काबिल नहीं जान। न जाने ऐसा कौन सा मेरा अमल था जिसके बदले मेरे रब ने तुम्हें मुझे दिया। तभी उस्मान का ख़ास आदमी खादिम इजाज़त लेकर कमरे में दाखिल हुआ, जो उस्मान की पार्टी का ख़ास नुमाइंदा भी था। क्या हुआ खादिम, सब ठीक है ना? खादिम ने इनकार में सर हिलाया। नहीं सर, अवाम के साथ साथ पार्टी के नुमाइंदे भी आपके ख़िलाफ़ हो चुके हैं। वो तो शायद अब आपको पार्टी का सरबराह भी ना रहने दें। इस बात पर हमना ने परेशानी से उस्मान की तरफ देखा। मैं ऐसे इस इल्ज़ाम को अपनी ज़िंदगी तबाह नहीं करने दूंगा, ढूंढ लूँगा मैं असली कातिल को, नहीं छोड़ूंगा उसे। उस्मान ने अपनी मुट्ठियाँ भींच कर कहा। मेरे ख्याल से ये वक्त का तकाज़ा नहीं सर। तो क्या करूँ मैं खादिम? आप किसी बाहर के मुल्क चले जाएं सर, वरना यहाँ ना लोग आपको चैन से जीने देंगे और ना ही आपके घर वालों को। उस्मान ने इनकार में सर हिलाया। मैं ऐसे भागूंगा नहीं, खुद को बेकसूर साबित करूँगा मैं। उस्मान ने अपनी मुट्ठियाँ भींच कर कहा तो हमना ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। मेरे ख्याल में सर आपको जोश से नहीं, होश से काम लेना चाहिए। छोटा सा बेटा है आपका, आपको इसके बारे में भी सोचना चाहिए। खादिम ने सर झुकाकर कहा। उस्मान ने हमना की तरफ देखा तो उसने भी हाँ में सर हिलाया। वो अपना कुल जहान खोना नहीं चाहती थी। ठीक है, तुम हमारे कनाडा जाने के इंतजामात पूरे कर दो खादिम, मैं सालार को इस माहौल से निकालना चाहता हूँ। खादिम ने हाँ में सर हिलाया और वहाँ से चला गया। सलार को कैसे मनाऊंगी उस्मान, वो तो जन्नत से इतनी दूर जाने के लिए कभी नहीं मानेगा। हमना ने नम आंखों के साथ कहा। उस्मान ने हाथ बढ़ाकर उसके आंसू पोंछे। उससे कहना कि उसका बाप अब इस मुल्क के काबिल नहीं रहा, वो मेरा बेटा है हमना, समझ जाएगा। उस्मान ने तलखी से कहा और वहाँ से उठकर चला गया। उन सब की ज़िंदगियाँ नए मोड़ ले चुकी थी, लेकिन अभी तो मंजिल पर पहुँचने का सफ़र शुरू हुआ था। शायान, वजदान और साद तीनों आर्मी में थे और बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त भी। वजदान की बीवी ज़रिश और शायान की बीवी जानान आपस में बहनें थीं, जबकि साद की बीवी इशाल वजदान की बहन थी। इन सब के अलावा जानान और ज़रिश की एक और बड़ी बहन थी हमना, जिसकी शादी एक सियासतदान उस्मान मलिक से हुई थी।
जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ना और ज़ालिम को सज़ा देना वजदान की बहन इशाल का janoon था और उसी के ज़ेर असर वो एक गैंगस्टर सिकंदर का रूप ढालकर बहुत से गुनाहगारों को सज़ा दे चुकी थी। वजदान की बहादुर और ताकतवर बहन उसका गरूर थी, लेकिन उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि उसकी बहादुरी का ये अंजाम निकलेगा कि वो खुद की और साद की जान ही गंवा देगी। चंद साल पहले तक वजदान, शयान, उस्मान और साद अपने बीवी बच्चों के साथ उस छोटे से ख़ानदान में बहुत खुश थे, लेकिन अब उनकी ज़िंदगियों में बहुत बड़ा तूफ़ान आ चुका था। वजदान, शयान ने वजदान के हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे पुकारा। हम्म वजदान ने अपने आंसू साफ करते हुए पूछा, क्या मैं तुमसे कुछ मांग सकता हूँ? हाँ कहो। वजदान ने शयान को देखा जो सर झुकाए था, लेकिन वो उसकी आवाज़ में नमी को महसूस कर सकता था। तुम मेराज को मुझे दे दो वजदान, प्लीज़। शयान की मांग पर वजदान खामोश हो गया। शयान की मांग भी तो बहुत ज़्यादा थी। मेराज वजदान के पास इशाल की आखिरी निशानी था। मैं जानता हूँ कि वो तुम्हारी अकलौती बहन की आखिरी निशानी है, लेकिन यार वो साद की तो निशानी भी है ना। शयान की आवाज़ आंसुओं से रुन चुकी थी। मैं वादा करता हूँ कि अपनी जन्नत से ज़्यादा मैं मेराज से प्यार करूँगा, जान से ज़्यादा उसका ख्याल रखूँगा। मेरी कोई और औलाद भी नहीं होगी वजदान। वादा करता हूँ अपना सारा प्यार सिर्फ मेराज के लिए रखूँगा, लेकिन प्लीज़ यार मेरे दोस्त की निशानी मुझे सौंप दो। शयान हाथ जोड़कर फूट फूट कर रो दिया और उसे इस तरह रोते देखकर वजदान की पलकें कर्ब से नम हुईं। हर कोई इस बात से वाकिफ़ था कि शयान और साद चाहे सिर्फ दोस्त थे, लेकिन उनके दरमियान मोहब्बत भाइयों से भी बढ़कर थी। मेराज आज से तुम्हारा बेटा है शयान, वो तुम्हारे पास ही रहेगा क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम इसका ख्याल मुझसे भी बढ़कर रखोगे। वजदान ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा तो शयान ने तशक्कुराना निगाहों से वजदान को देखा। शुक्रिया दोस्त। शयान नम आंखों से मुस्कुराया। अब उनकी ज़िंदगी कौन से मोड़ लेगी ये बस किस्मत को ही पता था। चौदह साल बाद। जाने दो मुझे, खुदा के लिए जाने दो, क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा, बोलो। जब से उसे होश आया था उस आदमी को यहाँ बांधा गया था। उसे याद था तो बस इतना कि उसने एक होटल से खाना खाया था। उसके बाद वो अचानक सड़क पर बेहोश हो गया और होश आया तो उस सुनसान से कमरे में बंधा हुआ था। क्यों लाए हो मुझे यहाँ? वो फिर से अपने हाथों को रस्सियों से खींचता चिल्लाया। तभी अंधेरे से काले कपड़ों में एक हेवला नजर आया। कौन हो तुम? क्यों लाए हो मुझे यहाँ? उसने काले कपड़ों में मलबूस उस शख्स से पूछा जिसने अपना चेहरा तक एक काले रुमाल से छुपाया हुआ था, लेकिन उसने कोई जवाब दिए बगैर एक चाकू निकाला और उसकी नोक उसकी आंख के पास लाया। नहीं नहीं, क्यों कर रहे हो ऐसा, क्यों? जवाब में बस उस शख्स ने ख़तरनाक सब्ज आंखों से उस आदमी को देखा जैसे कहना चाहता हो कि वजह तुम जानते हो।
मैंने कुछ नहीं किया। वो वो लड़की अपनी मर्ज़ी से मेरे करीब। तभी काले कपड़ों वाले आदमी ने उस चाकू को उसके चेहरे पर मारकर लंबा सा कट लगाया, जो शायद ये भूल चुका था कि वो एक तेरह साल की बच्चे के बारे में बात कर रहा था, जिसको उसने अपनी वहशत का निशाना बनाया था। माफ़ कर दो। तभी कुछ बोले बगैर उस सब आँखों वाले जल्लाद ने चाकू उस शख्स की गर्दन पर रखा। कौन हो तुम? आखिर कौन हो तुम? सब आँखों में मजीद वहशत आई थी। सिकंदर। इतना कहकर उसने वो चाकू उसकी गर्दन में गाड़ दिया और उसे मरता हुआ छोड़कर वहाँ से चला गया। शॉर्ट सर्किट शॉर्ट सर्किट। उस वक्त उसके सामने एक बहुत प्यारी सी लड़की बैठी प्यार भरी बातें कर रही थी। जब अचानक ही वो उसे प्यार से शॉर्ट सर्किट बुलाने लगी तो मेराज हड़बड़ा कर उठ बैठा। क्या है बिल्ली? मेराज ने नज़र का चश्मा आँखों पर लगाते हुए जन्नत को देखा, जो उसके बेड पर बैठी मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। क्या मतलब क्या है? लगता है तुम भूल गए, लेकिन मैं तुम्हें खुशखबरी सुनाती हूँ। शॉर्ट सर्किट आज तुम्हारा रिज़ल्ट है। रिज़ल्ट? रिज़ल्ट के नाम पर ही मेराज घबराया था, उसके चेहरे का रंग तक उड़ चुका था। जी, रिज़ल्ट। जन्नत की उसकी, ने उसकी आँखों से चश्मा अपनी आँखों पर लगाकर उसकी नकल उतारते हुए कहा, याद है मुझे, तुम मत सिखाओ कि क्या करना है। मेराज ने उससे चश्मा छीनकर वापस अपनी सब्ज आँखों पर लगाया। अरे, मैं ना सिखाऊं तो कौन सिखाए? अब तुमने तो रिकॉर्ड कायम करना है फेल होने का, मुझसे एक साल बड़े हो तुम। मैं स्कूल से कॉलेज आई और मेराज साहब फ़र्स्ट ईयर में। मैं फ़र्स्ट ईयर पास कर गई और मेराज साहब फिर भी फ़र्स्ट ईयर में। और अब मैं सेकंड ईयर में हूँ और तुम देखना तुम फिर से फेल हो जाओगे। फिर भी बाबा का फेवरेट कौन? मेराज साहब। बाबा ज़्यादा प्यार किससे करेंगे? मेराज साहब से। और बात किसकी मानेंगे? मेरा मेराज ने फ़ौरन अपना हाथ जन्नत के चलते मुँह पर रखा। मैं पास हो जाऊँगा। देखना तुम, ज़्यादा बातें मत करो बिल्ली। तो, तो देख लूँगी शॉर्ट सर्किट। जन्नत ने फिर से उसकी नकल उतारते हुए कहा और उठकर बाहर भागी। मेराज भी हिम्मत करके उठा और फ्रेश होकर खुद को शीशे में देखने लगा। नफरत थी उसे कमज़ोरी से, लेकिन वो कुछ भी कर लेता, वो यही तो था, कमज़ोर। बचपन से ही वो ठीक से नहीं बोल सकता था और उसके हकलाने की वजह से ही जन्नत मज़ाक से उसे शॉर्ट सर्किट कहती थी, लेकिन मजाल थी कि जन्नत के होते हुए कोई उसके बेस्ट फ्रेंड का मज़ाक उड़ाता। बकौल जन्नत के ये हक सिर्फ़ उसका था। मेराज भी तो उसकी सुनहरी आँखों की वजह से उसे बिल्ली बुलाता था। शयान ने दुनिया जहान का इलाज करवाया था उसका, लेकिन मेराज की यह कमज़ोरी दूर नहीं हुई और अब उसकी यह कमज़ोरी उसके लिए एहसास कमतरी का बायस बन चुकी थी।
गहरा सांस देकर मेराज नीचे खाने की टेबल पर आया और उसे देखते ही शायान ने उठकर उसे अपने सीने से लगाया। मेराज का कद काट शायान जितना ही था। कैसे हो जवान? शयान ने टेबल पर बैठते हुए मेराज से पूछा, जबकि जानान अब लाड से मेराज का नाश्ता बनाकर उसकी प्लेट में रख रही थी। ठीक बड़े अब्बा। मेराज ने हल्का सा घबराते हुए कहा, वो नहीं चाहता था कि इस बार भी फेल होने की वजह से शयान की नज़रों में गिरे। तुम परेशान मत हो बेटा, देखना तुम्हारा रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा, मुझे पूरा यकीन है अपने बेटे पर। मेराज शयान की बात पर हल्का सा मुस्कुराया। खाने के टाइम पर रिज़ल्ट की बात मत करें शयान, मेरे बच्चे को खाना सुकून से खाने दिया करें। जानान ने लाड मेराज का सर चूमते हुए कहा, ममा बाबा मुझे बता दें, मैं आपकी ही औलाद हूँ ना या तर्स खाकर कहीं से उठाया है? जन्नत के मुँह फुला कर कहने पर सब कहका लगा कर हंस दिए। हाँ ना, मस्जिद के बाहर से उठाया था बिल्ली। आखिरी लफ्ज़ मेराज ने बस जेरे लब कहा था। हाँ, और तुम्हें तो गटर से उठाया था ना। श श। शयान को घूरता पाकर जन्नत की ज़ुबान श, श पर अटक चुकी थी, जबकि उन दोनों की अटकेलियाँ ही तो शयान और जानान का कुल जहान थीं। सालार, तुम ठीक तो हो ना? फ़ोन क्यों नहीं किया था रात को तुमने? हमना की परेशान सी आवाज़ पर सालार मुस्कुरा दिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मामा, आप फ़िक्र मत करें, आप बताएँ पापा ठीक हैं? सालार उनकी परेशानी से बखूबी वाकिफ़ था। एक महीना हो गया था उसे कनाडा से पाकिस्तान आए हुए, वो मुल्क जो उनका होते हुए उनके लिए पराया हो चुका था। वो ठीक है बिल्कुल। क्या तुम्हारी जानान और ज़रिश से मुलाकात हुई? हमना ने आहिस्ता से पूछा अपनी बहनों के बारे में। नहीं, लेकिन बहुत जल्द करूँगा, आप फ़िक्र मत करें और अपना और बाबा का बहुत ख्याल रखिएगा। सालार ने मोहब्बत से कहा और फिर अल्लाह हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। फ़ोन बंद करते ही उसने उलझन से इर्द गिर्द मौजूद गाड़ियों को देखा। सालार बहुत देर से उस ट्रैफिक जाम में फंसा हुआ था। आज उसकी पहली मीटिंग थी और पहले दिन ही देर से पहुंचना सालार को गुस्सा दिला रहा था। और कितना वक्त लगेगा? सालार ने ड्राइविंग सीट पर बैठे जमाल को देखते हुए सख्ती से पूछा। भाई, अगर ये कार उड़ती हो तो बस दो मिनट। सालार के घूरने पर जमाल हल्का सा हंस दिया। जमाल सालार का गार्ड होने के साथ साथ बहुत अच्छा दोस्त भी था। पता नहीं भाई, सामने पुलिस वालों ने रोड ब्लॉक किया है, शायद किसी सियासतदान का काफिला गुजरने वाला है। सालार ने ज़ब्त से अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। उसे समझ नहीं आता था कि जिन लोगों को ये आवाम अपने फैसले से अपना हुक्मरान मुकर्रर करती है, वो बाद में क्यों उन्हें ही कमतर और मुल्क को अपनी जागीर समझ लेते हैं। सालार ने हाथ में पकड़ा मोबाइल देखा तो सामने ही वॉलपेपर पर जन्नत की मुस्कुराती हुई तस्वीर जगमगा रही थी, जो उसे चंद दिन पहले चुपके से बनाई थी। उसे देखकर इतने गुस्से में भी सालार के होंठ मुस्कुरा दिए। एक सुकून सा एहसास वजूद पर तारी होने लगा था।
जल्दी से बड़ी हो जाओ बेबी गर्ल, बहुत इंतज़ार कर लिया तुम्हारे इस दीवाने ने। अब बस पूरी दुनिया से छीन कर तुम्हें अपना बनाने आ चुका है। सलार ने जन्नत को देखते हुए बहुत ज़्यादा शिद्दत से कहा, साहब, और कितनी देर लगेगी? मेरे बेटे को बहुत बुखार है। एक रोती हुई औरत की आवाज़ पर सालार ने मोबाइल बंद करके एक औरत को देखा जो पुलिस वालों के सामने गिड़गिड़ा रही थी। जाओ बीबी, चुप करके वहाँ इंतज़ार करो, दिमाग ना ख़राब करो हमारा। एक पुलिस वाले ने सख्ती से कहा और उस औरत को हल्का सा धिक्का भी दिया, जबकि ये मंजर देखकर सलार की बस हुई थी। भाई रुके आप। जमाल ने कुछ कहना चाहा, लेकिन सालार उसकी सुने बगैर गुस्से से गाड़ी से उतरा और सीधा पुलिस वालों के सामने गया। आधा घंटा हो चुका है ट्रैफ़िक बंद हुए। मसला क्या है तुम लोगों का? सलार ने उन तो तीन पुलिस वालों को घूरते हुए पूछा। एमएनए साहब ने क्रॉस करना है यहाँ से और वो कभी भी आने वाले हैं, आप खामोशी से गाड़ी में बैठकर इंतज़ार। पुलिस वाले की बात मुकम्मल होने से पहले ही सलार आगे बढ़ा और सामने लगाई जाने वाली रुकावटों को धकेल कर रास्ते से हटाने लगा। ये काम पूरा करके सालार ने गाड़ियों को जाने का इशारा किया तो सारी ट्रैफ़िक दोबारा से चलने लगी। तब तक एमएनए की गाड़ियाँ भी आ चुकी थी, लेकिन उनके गुजरने के लिए कोई रास्ता नहीं था। ए शाने, कौन है तू? समझता है क्या खुद को? एक पुलिस वाले ने आगे बढ़कर सालार को हल्का सा धिक्का देकर कहा तो जवाब में सालार ने उसका गिरेबान हाथ में दबोच लिया। तुम्हें यह नौकरी आवाम की खिदमत के लिए दी गई है, मिनिस्टरों की आवभगत के लिए नहीं। सलार ने गुस्से से उस इंस्पेक्टर को घूरते हुए उसके काम का एहसास दिलाया। कुछ ज़्यादा ही उछल रहा है, तू जानता भी है पुलिस वाले पर हाथ डालने की सज़ा? इंस्पेक्टर ने सलार के हाथों से गिरेबान छुड़ाना चाहा, लेकिन सालार की पकड़ बहुत मज़बूत थी। ये देखकर बाकी पुलिस वाले भी आगे बढ़ने लगे। तू हाथ डालने की बात कर रहा है, मैं तो तुझसे तेरी ये वर्दी छीन लूँ जिसकी ना तुझे कदर है और ना ही इसका मकसद पता है। सलार ने झटके से उस इंस्पेक्टर को छोड़ा और अपनी जेब से अपना कार्ड निकालकर इंस्पेक्टर के सामने किया, जिसे देखकर इंस्पेक्टर का रंग उड़ चुका था। सॉरी सर, वो मुझे पता नहीं था। इंस्पेक्टर ने फ़ौरन सलार को सैल्यूट करते हुए कहा तो बाकी के सिपाही भी वैसे ही करने लगे। सुधर जाओ तुम लोग, यही बेहतर है सबके हक में। सलार उन्हें वार्न करता वहाँ से जा चुका था, जबकि ये मंजर देखकर एमएनए ने इंस्पेक्टर को अपने पास बुलाया। कौन था ये लड़का? सलार मलिक, सियासी पार्टी के चेयरमैन है सर। इंस्पेक्टर की बात पर एमएनए के चेहरे पर हकारत के आसार आए। इतना क्यों उछल रहा है, जानता नहीं क्या मुझे? फिक्र मत करें, जल्दी जान जाएँगे आप एक दूसरे को। इंस्पेक्टर ने मुस्कुरा कर कहा तो एमएनए ने ड्राइवर को चलने का इशारा किया। पार्टी की मीटिंग थी और उसे देर नहीं करनी थी।
मैम, मेरी असाइनमेंट। हल्की सी आवाज़ पर रिदा मैम ने सर उठाकर कांच सी आंखों वाली गुड़िया को देखा जो मासूम सा चेहरा लिए वहां खड़ी थी। वानिया? रिदा मैम के पूछने पर उसने हाँ में सर हिला दिया। रिदा मैम ने मुस्कुराकर उससे फाइल ली और बिल्कुल उसके जैसे देखने वाली उसकी बहन के पास चली गईं। लाएं हानिया, आप भी अपनी असाइनमेंट दें। रिदा मैम की बात पर उस लड़की ने निगाहें उठाकर मैम को देखा। लेकिन मैम, मैंने तो असाइनमेंट दे दी। नहीं बेटा, ये वानिया की असाइनमेंट है, आप भी दें। रिदा मैम की बात सुनकर पहले वाली लड़की भी आकर अपनी बहन के साथ बैठ चुकी थी। रिदा मैम ने गहरा सांस लिया। उन दोनों बहनों की पहचान करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम था। दोनों बिल्कुल एक जैसी दिखाई देती थी और जब वो दोनों एक जैसे कपड़े पहन लेती तो ये मुश्किल काम नामुमकिन हो जाता। मैम, मैंने असाइनमेंट दे दी है, आप हानिया से लें। एक बहन ने मुंह बनाकर कहा। अच्छा तो हानिया कौन है दोनों में से? दोनों ने एक साथ एक दूसरे की तरफ इशारा किया तो पूरी क्लास हंसने लगी। मैं वानिया हूँ, ये हानिया है। दोनों के एक साथ बोलने पर क्लास के हंसने में मजीद इजाफा हुआ, जबकि रिदा मैम हद से ज़्यादा उलझ चुकी थी। साइलेंस क्लास, सच सच बताएं आपसे हानिया कौन है और वानिया कौन है? रिदा मैम की बात पर फिर से दोनों ने एक दूसरे की तरफ इशारा किया। ये हानिया है। तो वानिया कौन है? मैं। दोनों ने अपनी तरफ इशारा किया तो मैम रिदा का दिल किया अपना सर फाड़ लें। हानिया वानिया, मैं बता रही हूँ, आइंदा तुम लोगों ने सेम ड्रेसिंग की ना तो अच्छा नहीं होगा। और अब शराफत से बताओ कि हानिया कौन है, वरना मैं प्रिंसिपल को शिकायत लगा दूंगी। प्रिंसिपल का नाम सुनकर ही वानिया रोने लगी और हानिया को कहाँ अपनी बहन की आंखों में आंसू गवारा थे, इसीलिए खड़ी होकर बोली, मैं हानिया हूँ मैम और ये असाइनमेंट वानिया का है। रिदा मैम ने गुस्से से हानिया को देखा। हानिया प्रिंसिपल के ऑफिस जाएं इसी वक्त। रिदा मैम की बात पर हानिया मुंह बनाती हुई प्रिंसिपल मैम के ऑफिस चली गई। थोड़ी देर बाद ही मैम रिदा भी वहां आई और प्रिंसिपल को सारी बात बता दी। हानिया, आपकी शरारतों से तंग आ चुकी हूँ मैं। एक लेफ्टिनेंट की बेटी होते हुए और बचपन से कैडेट स्कूल में पढ़ने के बावजूद आप इस कदर इररिस्पॉन्सिबल हैं। अब इतना भी क्या हुआ कि हर वक्त आप किसी न किसी को परेशान करती रहें। इसीलिए मैंने फ़ैसला किया कि आपको एक हफ्ते के लिए यूनी से सस्पेंड कर दिया जाए। सज़ा का सुनकर हानिया की खूबसूरत आंखें हैरत से फैल गईं। एक हफ्ता? उफ मैम, कोई इतनी छोटी सी शरारत की इतनी बड़ी सज़ा देता है? हानिया ने खूब ड्रामाई अंदाज में कहा। छोटी सी शरारत हानिया? बेटा ये शरारतें शायद आप भूल रही हैं कि कल आपने अपने मैथ के प्रोफेसर की बोर्ड मार्कर में पटाखा लगाया था और उनके वो मार्कर बोर्ड पर रखते ही मार्कर फट कर सारी इंक उनके मुंह पर गिर गई थी। उस सीन को याद करके हानिया ने बहुत मुश्किल से अपना कहकहा रोका। शायद आप ये भी भूल रही हैं कि चंद दिन पहले आपने अपने क्लासमेट अमान को पंच मारना सिखाते हुए उसका हाथ टोस्ट करके उसकी कलाई तोड़ दी। शायद आप ये भी भूल रही हैं कि चौकीदार बाबा को बस करें मैम, मेरी तारीफ़ों की लिस्ट बहुत लंबी है, पूरी सुनाने बैठेंगी तो रात हो जाएगी। हानिया के शरारत से कहने पर उन दोनों ने हानिया को घूरा। बस, अब एक हफ़्ते के लिए आप यूनी नहीं आ सकती और ये मत सोचिएगा कि आप वानिया बनकर यहाँ आ जाएँ, हमें पता लग जाएगा। प्रिंसिपल मैम ने डपटते हुए कहा तो हानिया ने मुँह बसोल लिया। मैम, प्लीज़, एक आखिरी बार माफ़ी। No Hania, enough is enough, अब आपको सज़ा ज़रूर मिलेगी, you can go now. Hania मुँह बनाकर ऑफ़िस से बाहर आई तो उसकी नज़र वानिया पर पड़ी जो भागकर उसके पास आई थी। क्या हुआ हानी? क्या कहा प्रिंसिपल मैम ने? वानिया ने घबराते हुए पूछा। ज़्यादा कुछ नहीं वानी जान, बस एक हफ़्ते के लिए यूनी से निकाल दिया है। सज़ा सुनकर वानिया की आँखें फैल गईं। हानी, ये सज़ा तुम्हें मिली है या मुझे? मैं तुम्हारे बगैर कैसे आऊँगी यहाँ? अपने पैरों पर चलकर आओगी मेरा बच्चा, मैं तुम्हें उठाकर तो नहीं लाती। वानिया के मुँह बनाकर कहने पर हानिया ने उसके गाल खींचते हुए कहा, मुझे तुम्हारे बगैर कुछ अच्छा नहीं लगेगा हानी। अब की बार तो वानिया की आँखें भी नम हुई थी, वो दोनों बचपन से ही दो जिस्म एक जान की तरह रही थीं। उन दोनों के दरमियान कभी कोई दोस्त भी नहीं आई थी। अरे फिकर नॉट, इसका तो मैं दो दिन में जुगाड़ लगा लूँगी, हानिया ने हँसते हुए कहा। बाबा को कैसे हैंडल करना है, तुम्हारी तो बहुत ज़्यादा शामत आएगी। वजदान के ज़िक्र पर ही हानिया के चेहरे से मुस्कान गायब हुई थी। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनके गुस्से से, हानिया ने इंतहाई बेरुखी का मुजाहरा किया। हानी, वो बाबा हैं हमारे, हमसे बहुत प्यार। हूँ प्यार प्यार सिर्फ वो फुप्पो के ज़िंदा होने से पहले करते थे वानी, उसके बाद ना तो उन्हें हम दोनों से प्यार रहा ना मामा से, बस फुप्पो के साथ उस प्यार को भी दफना दिया उन्होंने। हानिया की बेरुखी पर वानिया की आँखें नम हो चुकी थी। चलो घर चलें, हानिया ने उसका हाथ थाम कर कहा और बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ़ चल दी, जहाँ तीन आर्मी यूनिफॉर्म में मलबूस गार्ड उनका इंतज़ार कर रहे थे। वो बहुत अरसे से उस अंधेरी काल कोठरी में बंद था, उसे रोज़ टॉर्चर किया जाता, लेकिन फिर भी गरूर था कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। आखिरी बार तुमसे पूछ रहा हूँ रागा, तुम्हारे साथ कौन कौन शामिल है? तुम्हारे किस साथी ने किया ये धमाका, बता दो वरना। वरना क्या? क्या कर लेगा तुम फौजी, मारेगा? हा हा हा। ओ माड़ा मार ले, लेकिन रागा की ज़ुबान ऐसा बंद ताला है जिसकी कोई चाबी नहीं। रागा की बात पर जनरल शहीर ने अपनी मुट्ठियाँ ज़ब्त से कसी। इतने अरसे से वो ख़तरनाक दहशतगर्द उनकी पकड़ में था, लेकिन अभी तक उसने किसी का नाम भी अपनी ज़ुबान पर नहीं लाया था, उन्हें कोई छोटा सा सुराग भी नहीं दिया। तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे साथी तुम्हें ये सब करके आज़ाद करवा लेंगे? नहीं रागा, ये बस तुम्हारा ख्वाब है कि तुम इस कैद से ज़िंदा बाहर निकलोगे। जनरल शहीर ने उसके कंधों तक आते लंबे बालों से छुपे चेहरे पर नजरें जमा कर कहा, ख्वाब को सच करना शौक है रागा का फौजी, बस तुम तैयार रहना, क्योंकि ये छोटा मोटा धमाका तो बस ट्रेलर है जो रागा के कैद में रहने पर बढ़ता जाएगा। जनरल शहीर ने आगे बढ़कर रागा के लंबे बाल मुट्ठी में जकड़े और उसका सर ऊपर किया। इतने मासूम लोगों की जान गई तुम्हारी वजह।
तुम तो बहुत जल्दी घबरा गया फौजी, अभी तो मेरा साथी पूरी फ़िल्म दिखाएगा, तब क्या बनेगा तुम्हारा? रागा ने खबासत से हँसते हुए जनरल शहीर की बात काटी, जबकि मगरूर स्याह निगाहों में पागलपन था। क्या करेंगे तुम्हारे आदमी अब? जनरल शहीर ने आखिरी मर्तबा उससे पूछा। बस देखते जाओ फौजी, तुम खुद मुझे यहाँ से बाहर उनके पास छोड़कर आएगा, ये वादा है रागा का। रागा ने मुस्कुराते हुए कहा तो जनरल शहीर ने उसे झटके से छोड़ा। और हम लोग भी मुल्क के हर दुश्मन के वार के लिए तैयार रहेंगे, ये वादा है हमारा रागा कि इस मुल्क के जानिब उठने वाली हर आँख को नोच खाएँगे। जनरल शहीर इतना कहकर बाहर चले गए, लेकिन रागा अभी भी सर झुकाए मुस्कुरा रहा था। वक्त आने दो फौजी, पता लग जाएगा हार किसका मुकद्दर है। रागा ने खबासत से कहा और फिर से हँसते हुए अपना सर झुका लिया। मीटिंग में पहुंचकर एमएनए ने देखा तो सारे नुमाइंदगान पहले से अपनी कुर्सियों पर मौजूद थे। सब हैरान थे कि ऐसी कौन सी नौबत थी जिसके लिए चेयरमैन साहब ने उन्हें यहाँ बुलाया था। क्या कोई काफ़ी ज़रूरी बात है? एक एमएनए ने साथ बैठे नुमाइंदे से पूछा। तभी उनके चेयरमैन महमूद कुरैशी कमरे में आए तो सब उठ खड़े हुए। अस्सलाम वालेकुम। सबने हाँ में सर हिलाकर जवाब दिया और अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ गए। मैंने आपको ये बताने के लिए बुलाया कि मैंने अपनी इस पार्टी का सरबराह किसी और को बना दिया है, ख़ुद मैं रिटायर होना चाहता हूँ। चेयरमैन की बात पर सब हैरान हुए कि यूँ अचानक उन्होंने इतना बड़ा फैसला कैसे कर लिया और सरबराह तो नुमाइंदगान की वोटिंग से बनाया जाता था। और अब हमारी इस पार्टी के रहनुमा कोई और नहीं, खुशहाल पाकिस्तान पार्टी के काफ़ी बड़े सियासतदान उस्मान मलिक के बेटे सलार मलिक हैं। सबका मुँह इस बात पर हैरत से खुल गया। तभी जीन्स की पैंट और सफ़ेद शर्ट में मलबूस सालार कमरे में दाखिल हुआ, जिसका इस्तकबाल चेयरमैन ने खड़े होकर किया और फिर उसे अपनी कुर्सी पर बिठाया। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं महमूद साहब? ये तो अभी खुद बच्चा है, सियासत को क्या समझेगा? एक नुमाइंदे ने एतराज़ उठाया तो सब उसकी हाँ में हाँ मिलाने लगे। आप फिक्र मत करें, ये बच्चा अब से आम अवाम पार्टी का मुस्तकबिल है और मुझे यकीन है कि सालार साहब इस पार्टी को बहुत आगे लेकर जाएँगे। महमूद साहब ने वजाहत देना चाहिए। लेकिन ये उस्मान मलिक का बेटा है सर, और उनकी बदनामी से हर कोई वाकिफ़ है। एक आदमी की बात पर सालार ने अपने अबरू उचका कर उसे देखा। उससे पहले कि महमूद साहब कुछ कहते, सालार ने अपना हाथ उठाया। जी ठीक कहा आपने, मैं उसी उस्मान मलिक का बेटा हूँ जिसे लोग अब कातिल के नाम से जानते हैं, लेकिन क्या है ना कि आप सब के ऐसे बहुत से कारनामों से वाकिफ़ हूँ जो सामने आए तो सबकी हालत काबिल रहम होगी। सालार ने मेज़ पर अपने हाथ फैलाते हुए कहा तो सब गड़बड़ा कर एक दूसरे को देखने लगे। रही बात मेरी कम उम्री की तो इलेक्शन के लिए 25 साल का होना ज़रूरी है, जो कि मैं हूँ, और मेरी ज़हानत इस उम्र में भी आप लोगों से ज़्यादा ही होगी।
सालार की बात पर सबके चेहरे जब्त से सुर्ख हो चुके थे। तुम समझते क्या हो बच्चे, खुद को जानते हो इस इलेक्शन में हमारा मुकाबला खुशहाल पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा खादिम शफीक से है और वो शख्स पहले भी जीत चुका है और इस बार भी जीतेगा। एक नुमाइंदे ने सालार की मालूमात में इजाफा करना चाहा। आप मुझे जनाब या सर कहकर बुलाएं। रही खुशहाल पाकिस्तान पार्टी की बात तो वो लोग क्यों जीते? क्योंकि वो आवाम को बेहतरी के सुनहरे ख्वाब दिखाते हैं, अपने जलसे में बुलाकर उन्हें बिरयानी खिलाते हैं या पैसे और लालच देकर वोट को ख़रीदा जाता है। ये सब तो हम भी करते हैं। एक एम पी ए की बात पर सालार मुस्कुरा दिया। लेकिन हम ऐसा क्यों करते हैं? ये आवाम हमारी ज़िम्मेदारी है, कोई टिश्यू पेपर नहीं जिसे आप लोग अपनी जीत के लिए इस्तेमाल करके फेंक देते हैं। क्यों उनकी ये हालत है कि उन्हें अपना वोट बेचना पड़ता है? क्यों उन्हें अच्छा खाना खाने के लिए जलसे में आना पड़ता है? क्यों वो खुद गर्ज़ होकर गलत हुक्मरान चुनते हैं? क्योंकि हम लोग उन्हें खुद गर्ज़ बनने पर मजबूर करते हैं। सालार की बात पर सबका सर शर्मिंदगी से झुक गया। मेरी पार्टी के हर नुमाइंदे का मकसद उस आवाम को इस्तेमाल करना नहीं बल्कि ख़ुद को इनकी फलाह पर लगाना होगा। इनकी मदद उसके लिए नहीं करनी कि वो हमें वोट दें, बल्कि इसलिए करनी है कि हम मदद करने के अहल हैं और उन्हें इसकी ज़रूरत है। असल जीत हमें आवाम का हुक्मरान बनकर नहीं बल्कि उनके दिल पर हुकूमत करके हासिल होगी। इसलिए आपका गोल कभी भी इलेक्शन की जीत नहीं हो, आपका गोल एक गरीब के चेहरे की मुस्कान हो। सब लोग अब खामोशी से सालार की बातें सुन रहे थे। सालार की नज़र उस एम एन ए पर पड़ी जिसे उसने सड़क पर देखा था। मैं तुम्हें पार्टी से निकाल रहा हूँ, तुम जैसे लोगों की ज़रूरत नहीं। सालार की बात पर सबका मुंह हैरत से खुल गया। लेकिन सर, प्राइवेट पार्टी है ये, जो चाहे कर सकता हूँ मैं, और बाकी सब भी मेरी बात गौर से सुन लें। सालार मलिक आपके ज़ाती मुफाद के लिए आवाम की बेबसी और लाचारगी बर्दाश्त नहीं करेगा, इसलिए मेरे साथ सोच समझ कर रहना और जिससे नहीं रहना वो आज ही पार्टी छोड़कर जा सकता है। इतना कहकर सालार ने घड़ी पर टाइम देखा और कुछ सोचकर मुस्कुराते हुए अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, जबकि अभी भी सब लोग हैरत से एक दूसरे को देख रहे थे। मेराज बेचैन निगाहों से अपना रिजल्ट देख रहा था, लेकिन खुद को फिर से फेल होता देखकर वो बेचैनी गम में बदल गई और उसकी सब्ज आंखें नम हुई थीं। इसका मतलब प्रिंसिपल सर फिर से बड़े पापा को बातें सुनाएंगे और बड़े पापा मेरी वजह से सर झुकाकर प्रिंसिपल से मुझे ना निकालने की रिक्वेस्ट करेंगे। ये सोचते हुए मेराज की पलकें नम हो गई थीं और वो खामोशी से सीढ़ियों पर बैठ गया। अरे क्या हो गया बोंगे, फिर से फेल हो गए क्या? उमैर की आवाज़ पर मेराज घबरा कर खड़ा हुआ और उमैर और उसके दोस्तों को देखने लगा जिनका शौक था मेराज को परेशान करना। तो तुमसे मतलब तुम अपना काम करो। मेराज घबराने की वजह से ज़्यादा हकलाने लगा था। अरे हमारी चुंटी ने तो पर निकाल लिए हैं, अब ये मक्खी बनकर उड़ने लगा है। उमा।
उमैर इतना कहकर आगे बढ़ा और मेराज को गर्दन के पीछे से पकड़ लिया। तू बस एक लूज़र है मेराज साद, हमारा बोंगा अपनी औकात से बाहर नहीं निकलना कभी, समझा? उमैर के चिल्लाने पर मेराज ने अपने हाथ चेहरे के सामने कर लिए। वो नहीं चाहता था कि उमैर फिर से उसे मारे। अरे छोड़ो इसे। जन्नत की आवाज़ पर सब लड़कों ने घबरा कर उस छोटी सी लड़की को देखा और फ़ौरन वहाँ से दूर हुए। समझते क्या हो तुम लोग खुद को? आइंदा मेरे कज़न को हाथ भी लगाया ना तो हाथ तोड़ दूंगी। जन्नत ने मेराज के आगे आकर उन्हें घूरते हुए कहा तो वो सब हाँ में सर हिलाकर वहाँ से चले गए। हा हा हा, देखा शॉर्ट सर्किट, ये तो मुझ जैसी छोटी सी लड़की से डरते हैं और तुम हो कि इनसे डरते हो। जन्नत ने हंसते हुए कहा। हालांकि वो नहीं जानती थी कि वो लड़के जन्नत से नहीं, हर वक्त उसके साथ साए की तरह रहने वाले सालार मलिक से डरते थे। चंद दिन पहले ही तो उनके एक दोस्त ने जन्नत को हाथ लगाया था और बाद में सालार मलिक ने उसका हाथ तोड़कर सबको कहा था कि अगली बार मेरी जन्नत को छूने वाले का हाथ तोड़ूंगा नहीं, उखाड़ फेंकूंगा। बस तब से ही वो जन्नत से ऐसे डरते थे जैसे कि वो कोई भूत हो। तुम भी इनसे डरना छोड़ो, तुम्हें चाहिए कि। जन्नत बोलते बोलते चुप होगी जब उसने मेराज को रोते हुए देखा। क्या हुआ मेराज, तुम रो क्यों रहे हो? जन्नत ने परेशानी से पूछा। मैं फिर से फेल हो गया जन्नत, बड़े बाबा को क्या कहूँगा? मेराज की बात पर जन्नत ने उसके कंधे पर अपना हाथ रखा। तुम फिक्र मत करो, बाबा तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। अलबत्ता तुम्हें वजदान मामू की फ़िक्र करनी चाहिए। जन्नत की बात पर मेराज ने परेशानी से उसे देखा तो जन्नत खिलखिला दी। लेकिन फ़िक्र मत करो, मैं मामू को तुम्हें कुछ कहने नहीं दूंगी। भाई मेरे अलावा मेरे शॉर्ट सर्किट को कोई कुछ कह नहीं सकता। जन्नत की बात पर मेराज आंसू साफ करता मुस्कुरा दिया। तो तुम बहुत अच्छी हो जन्नत, मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं। जन्नत बेटा बात सुने। प्रोफेसर की आवाज़ पर जन्नत फ़ौरन उनके पास आई। जी सर। बेटा मिस सना का जर्नलिज्म का प्रोजेक्ट है कि किसी सियासतदान का इंटरव्यू लें, लेकिन उनमें कॉन्फिडेंस इतना नहीं, तो आप उनके साथ जाओ तो ताकि एक कॉन्फिडेंट लड़की हो उनके साथ। प्रोफेसर की बात पर जन्नत की आंखें हैरत से फैल गईं। मैं क्या करूँगी? जन्नत बेटा मैं जानता हूँ आप बहुत कॉन्फिडेंट हो, आप ये कर लोगी। जन्नत ने हाँ में सर हिलाया और सना के साथ चल दी। वजदान गुस्से के आलम में घर में दाखिल हुआ। अभी थोड़ी देर पहले ही यूनी की प्रिंसिपल उसे फ़ोन करके उसकी बेटी के कारनामे सुना चुकी थी। हानिया, हानिया। वजदान ने अपना आर्मी यूनिफॉर्म चेंज किए बगैर ही हानिया को पुकारना शुरू कर दिया। वजदान आप आ गए, कैसा गुजरा आपका दिन? जरिश ने उसके पास आकर प्यार से पूछा। उसके इस तरह से पूछने पर वजदान का सारा गुस्सा झाग की तरह बहा था, लेकिन अपने तासुरात सख्ती से छुपा गया। हानिया को बुलाओ जरिश, बात करनी है मुझे उससे। वजदान ने सख्ती और बेरुखी से कहा तो जरिश की आंखें नम हो गईं। अपनी बहन हमना की ज़िंदगी की खातिर उसने खुद की दुनिया उजाड़ ली थी। उस्मान को माफ़ी दिलाने में वो अपना प्यार लुटाने वाले वजदान को तो खो ही चुकी थी। अब वो फिर से पहले जैसा वजदान बन चुका था, सख्त मिजाज और बेजार सा।
वजदान वो उसने सॉरी बोला है मुझे, वो फिर से शरारत नहीं करेगी, जरिश ने घबराते हुए कहा। बस जरिश, ज़रूरत से ज़्यादा ढील देती हो तुम उसे, और अब मैं ये बर्दाश्त नहीं करने वाला। वजदान जरिश की आंखों में आंसू देखकर बोलते बोलते रुका। वो जितना मर्जी सख्त क्यों ना हो जाता, लेकिन जरिश आज भी उसकी अपनी जान से ज़्यादा बढ़कर थी। ठीक है, लेकिन फिर कभी ऐसा ना हो, वजदान ने जरिश को नरमी से कहा और कमरे की जानिब चल दिया। जरिश फ़ौरन उसके पीछे आई और उसके कपड़े निकालने लगी। अपनी नूर से यूं सख्ती से पेश आना वजदान के लिए कितना अजियतनाक था ये वही जानता था, लेकिन वो कैसे भूल जाता कि जरिश की वजह से उसने अपनी बहन के कातिल को छोड़ दिया। वजदान की सब्ज़ आंखें इशाल को याद करते ही नम हो गई थी। उनकी ज़िंदगी उन सालों में मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी। पाँच साल पहले अपने इसी गुस्से के ज़ेर असर वजदान ने गलत आदमी पर भरोसा किया, जिसकी वजह से उसका सीक्रेट एजेंट होने का राज बाहर आ गया। इसलिए अब वो आर्मी में था और आईएसआई से उसका ताल्लुक मिट चुका था। शयान तो अपने जानान जन्नत और मिराज के साथ बहुत खुश था, लेकिन वजदान तो अपना कुल जहान पास होते हुए भी उनसे दूर हो चुका था। जन्नत और सना उस सियासतदान सलार मलिक के ऑफिस में बैठी यहाँ वहाँ देख रही थी। वो ऑफिस था ही इतना शानदार। सलार मलिक सर मिलेंगे अब आपसे। एक लड़की के कहने पर जन्नत सना का हाथ पकड़कर कमरे में आई और बिना परमिशन लिए दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई, जैसे उसके बाप की जगह हो। Oops sorry sir, may I come in तो पूछा ही नहीं। जन्नत की आवाज़ पर सालार ने निगाहें उठाकर उसे देखा जो सफ़ेद यूनिफॉर्म में बालों की पोनी टेल बनाए गुलाबी गालों के साथ हद से ज़्यादा क्यूट लग रही थी। It's all right, have a seat. सालार ने उससे नज़रें हटाकर कुर्सी की जानिब इशारा किया तो जन्नत सना को खींचती हुई कुर्सी पर बैठी। जी क्यों आई हैं आप यहाँ? सर हम आपका इंटरव्यू लेने हैं। अरे ठंडा गर्म नहीं पूछेंगे आप, ड्रामों में तो ऐसे ही पूछते हैं। सना जो अपनी बात कहने लगी थी जन्नत की बात पर हैरत से उसे देखने लगी, जबकि सालार उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। नहीं सर, हमें बस इंटरव्यू चाहिए आपका। सना ने घबराते हुए कहा। ठीक है मैं इंटरव्यू दूंगा, लेकिन सिर्फ इस लड़की को। सालार ने जन्नत की जानिब इशारा किया तो जन्नत का मुंह हैरत से खुल गया। लेकिन जर्नलिज्म की स्टूडेंट ये है, मैं नहीं। या तो इसे इंटरव्यू दूंगा या आप लोग जा सकते हैं। सलार ने उन्हें बाहर के दरवाजे की जानिब इशारा किया तो सना ने बेचारगी से जन्नत को देखा और इंटरव्यू का पेपर उसे पकड़ा कर बाहर चली गई। जन्नत ने थूक निगला और अपने सामने बैठे उस शाहाना से सियासी रहनुमा को देखा। अच्छा तो सर, पहला सवाल यह है कि आपने सियासी कैरियर, नाम क्या है तुम्हारा? अचानक सवाल सलार मलिक की जानिब से आया तो जन्नत ने सुनहरी आंखें उठाकर उसे देखा।
इंटरव्यू आपका है, मेरा नहीं सालार सर। जन्नत ने वजाहत करना चाहिए। हाँ लेकिन ऑफिस मेरा है और यहाँ वही होता है जो मैं चाहता हूँ बेबी गर्ल। अब नाम बताओ अपना। सालार ने अबरू उचका कर कहा और यूँ बोलते हुए वो इतना बावकार लग रहा था कि जन्नत की हथेलियाँ पसीने से भीग गईं। जन्नत शायान शाह, ज़िंदगी में पहली बार वो बौखलाई थी। कितने साल की हो जन्नत? सालार ने दिलकश मुस्कुराहट के साथ पूछा। सत्रह साल की हूँ, प्री मेडिकल की स्टूडेंट हूँ। घर में मामा बाबा, मैं और मेरा कज़न मिराज रहते हैं। मेरे बाबा आर्मी में थे, सात साल पहले टांग में गोली लगने की वजह से रिटायर हो गए और अब सिक्योरिटी एजेंसी चलाते हैं। मामा बहुत प्यारी हैं मेरी तरह और हाउस वाइफ हैं। और कुछ? जन्नत एक ही सांस में अपना सारा बायोडेटा बताते हुए आखिर में पूछा तो उसकी हसीन चेहरे को देखा सालार होश में आया। तुम मेरी दोस्त बनोगी जन्नत शायान शाह? जन्नत की सुनहरी आंखें हैरत से फैल गईं। उससे पहले कि वो कुछ कहती सालार बोला, अगर दोस्त नहीं बनी तो तुम्हें इंटरव्यू नहीं दूंगा और तुम्हारी दोस्त फेल हो जाएगी। सालार ने धमकाया तो जन्नत उसे घूरने लगी। छिछोरा सियासतदान। जन्नत बुड़बुड़ाई और सोचा कि अभी के लिए उसकी हाँ में हाँ मिलाने से क्या जाएगा, इसलिए हाँ में सर हिलाकर उसका बढ़ा हुआ हाथ थाम लिया। उसके बड़े से हाथ में वो नाजुक सा हाथ छुप गया था। पूछो जो पूछना है। सालार ने मुस्कुरा कर कहा तो जन्नत उससे लिस्ट पर लिखा हर सवाल पूछने लगी, उस बात से बेखबर कि वो यहाँ इत्तफाक से नहीं, सामने मौजूद शख्स की सोची समझी साजिश से थी। उसी के कहने पर तो उस प्रोफेसर ने उन्हें यहाँ भेजा था। मेरी जन्नत को मेरे बारे में बताया भी नहीं ना? देखें आज मेरी जन्नत मेरे पास है शायान शाह साहब, और आपको इल्म भी नहीं, एक दिन इसे छीन कर अपना बना लूँगा और आप बस देखते रह जाएंगे। सालार ने उस सुनहरी आंखों वाली लड़की को देखते हुए सोचा जो अपनी पहली सांस से उसकी मलकियत थी। मैं यूनी नहीं जा रही, बिल्कुल भी नहीं। वानिया ने ज़िद्दी अंदाज में मुंह बनाते हुए कहा तो ज़रिश ने गहरा सांस लिया। हानिया की यूनिवर्सिटी ना जाने की वजह से वो कल भी नहीं गई थी और आज भी ना जाने की ज़िद कर रही थी। मेरी जान, अब हर जगह हानि तो आपके साथ नहीं हो सकती ना, आप खुद भी हिम्मत रखें। ज़रिश ने अपनी मासूम बेटी को समझाते हुए कहा जो बिल्कुल उसी की तरह थी, हर दूसरी चीज़ से डरने वाली मासूम सी गुड़िया जिसकी हिम्मत बस उसकी जुड़वा बहन हानिया थी। हाय मेरा बच्चा, तुम एक काम करो, आज ना प्रिंसिपल के पास जाकर अपने इस मासूम से चेहरे से उन्हें मना लेना, वो मेरी सज़ा ख़त्म कर देंगी तो हंसी खुशी तुम्हारे साथ चल पड़ूंगी। हानिया ने उसे आइडिया देते हुए कहा तो वानिया ने पुरशिकवा निगाहों से अपनी बहन को देखा। तुम मुझे अकेला भेजना चाहती हो? वानिया की आंखें नम होने लगी थी। वो तो हानिया के बगैर सांस भी नहीं लेती थी। सिर्फ एक दिन की बात है वानी, प्लीज़ मैनेज कर लो ना यार, कल किसी भी तरह मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, वादा। लेकिन आज प्रिंसिपल मैम मुझे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करने वाली। वानिया ने कुछ देर सोचा, फिर इनकार में सर हिला दिया। और अगर मैं आज वापस ही ना आई यूनी से, किसी ने मुझे वहीं बंद कर दिया तो? वानिया की बात पर ज़रिश ने अपने माथे पर हाथ रख लिया जबकि हानिया ने उसे घूरा। बस वानी, अब इतना भी नहीं डरते, चलो शाबाश, अच्छे बच्चों की तरह यूनी जाओ।
हानिया ने उसे प्यार से पुचकारते हुए कहा तो जब से पीछे खड़े वजदान आगे बढ़ा और अपने हाथ वानिया के कंधों पर रखे। एक बात याद रखना मेरा बेटा, तुम कमज़ोर नहीं हो, बल्कि बहुत बहादुर हो तुम। चाहे कुछ भी हो जाए, मेरी बेटी कभी भी हिम्मत और हौसला नहीं छोड़ेगी। वजदान की बात पर वानिया ने पलट कर अपने बाप को देखा, जिसे ज़िंदगी में कभी भी इनकार नहीं कर पाई थी। जी बाबा। वजदान ने वानिया के माथे पर अपने होंठ रखे और उसे अपने साथ लेकर बाहर की तरफ़ चल दिया। बाय मामा, बाय हानी। वानिया ने मुड़कर हाथ हिलाते हुए कहा और फिर नम आँखों के साथ वजदान के साथ चल दी। हानिया हॉल में आई जहाँ जरिश उसका फेवरेट पिज़्ज़ा बनाने के लिए सब्ज़ियाँ काट रही थी। मम्मा, मेरे हिटलर पापा को पता चला ना कि आप मेरी सज़ा के दिनों में मेरे लाड उठा रही हैं तो हम दोनों की बहुत इज़्ज़त अफजाई होगी। हानिया ने नाक चढ़ाकर कहा, शर्म करो हानी, बाबा हैं तुम्हारे, और वैसे भी ये पिज़्ज़ा तुम्हारे लिए नहीं, मैं वानी के लिए बना रही हूँ, उसके आने से पहले बना दूँगी तो देखकर खुश हो जाएगी। जरिश ने मुस्कुराते हुए कहा तो हानिया ने जरिश को अपनी बाहों में समेट लिया। हाय, दुनिया की बेस्ट ममा, कितना ख्याल रखती हैं आप हम दोनों का। जरिश के होंठों को एक मुस्कुराहट ने छुआ। तुम दोनों ही तो मेरा कुल जहान हो बेटा। जी बिल्कुल, पापा ने तो निकाल लिया खुद को इस जहान से। हानिया ने मुठ्ठियाँ भेंच कर कहा तो जरिश उसे घूरने लगी। नहीं हानी जान जान से ज़्यादा चाहते हैं वो हमें। एक पल के लिए हटा कर देखो मुझे उनकी आँखों के सामने से तब पता चलेगा। हम जान हैं उनकी बेटा। हाँ थोड़े सख्त हैं क्योंकि क्योंकि बहुत बड़ा गम दिया है मैंने उन्हें। जरिश ने आहिस्ता से कहा, तभी फ़ोन बजने की आवाज़ पर हानिया ने अपना मोबाइल पकड़ा और कान से लगाया। हेलो हानी यार, वो तुम यूनी नहीं गई क्या? अपनी एक क्लासमेट की आवाज़ पर हानिया हैरत ज़दा हुई। नहीं मारिया, क्यों क्या हुआ? हानिया मारिया की रोती आवाज़ सुनकर परेशान हो चुकी थी। आज बुखार था तो मैं भी नहीं गया, गई यार वो, और वो तुम टीवी चला कर देखो। हानिया ने फ़ोन साइड पर रखा और रिमोट पकड़कर हॉल में लगी एलसीडी चला दी। थोड़ा सर्च करती उसे न्यूज़ चैनल मिला। रावलपिंडी की प्राइवेट यूनिवर्सिटी पर दहशतगर्दों का हमला। यूनिवर्सिटी के तमाम तलबा को यरगमाल बना लिया। अभी तक पंद्रह तालिब इल्मों की मौत की खबर मौसूल हुई है। खबर सुनते और स्क्रीन पर अपनी यूनिवर्सिटी की तस्वीरें चलते देखकर रिमोट हानिया के हाथ से छूटकर ज़मीन पर गिरा। वानी बेसाख्ता हानिया के होंठों से निकला और फिर उसका ध्यान जरिश पर पड़ा, जो अब सोफे के बजाय बेहोश होकर ज़मीन पर पड़ी थी। मम्मा! हानिया परेशानी से अपनी माँ के पास बैठी थी, जो अभी तक होश में नहीं आई थी। बीपी शूट कर गया इनका बेटा। मैंने दवाई दे दी है, उम्मीद है नॉर्मल हो जाएगा। डॉक्टर ने हानिया को तसल्ली देते हुए कहा, तभी हानिया की नज़र दरवाजे से आते शायान और जानान पर पड़ी। जन्नत और मेराज भी परेशानी के आलम में उनके साथ थे। खाला, हानिया रोते हुए उठी और जानान से लिपट गई।
फ़िक्र मत करो हानी, कुछ नहीं होगा हमारी वानिया को, प्लीज़ रो मत। जानान ने नम आंखों से कहा, फिर उसकी नज़र अपनी छोटी बहन पर पड़ी तो आंखें मज़ीद रवानी से बहने लगीं। तुम फ़िक्र मत करो, बस ज़रिश का ख्याल रखो, मैं वजदान के पास जा रहा हूँ। शायान ने जानान को बताया और बाहर की तरफ चल पड़ा। मैं भी साथ चलता हूँ। मेराज के ऐसा कहने पर शायान ने अस्पात में सर हिलाया और उसे लेकर वहाँ से चला गया। वानिया, मेरी वानिया। जरी को होश आया तो वो वानिया को पुकारने लगी। मम्मा। हानिया जरिश की तरफ लपकी और उसे अपने गले से लगा लिया। हानी, मेरी वानी वहाँ, उसे बचा लो हानी। वो वो तो बहुत मासूम है, इतना डर जाती है। जरीश ज़ारो कितार रोते हुए कह रही थी। जानान और हानिया उसे संभाल नहीं पा रही थी। वजदान कहाँ है? जानान वजदान को फ़ोन करो, उनसे कहो मेरी वानी को लेकर आए, उसे कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। नहीं जरीश, जानान ने खुद भी रोते हुए अपनी छोटी बहन को खुद में भेजा। तुम फिक्र मत करो जरी, वजदान भाई ज़रूर वानिया को बचा लेंगे, भरोसा रखो। जानान ने रोते हुए जरीश से कहा, लेकिन इस माँ को कहाँ से हौसला आना था जिसकी मासूम बच्ची उस वक्त दरिंदों के दरमियान थी। पता नहीं जानान मेरी बच्ची किस हाल में होगी, वो तो अपने साय से भी डरती है, वो नहीं सह पाएगी ये खौफ। जरीश ने रोते हुए कहा तो जानान ने उसे खुद से लिपटा लिया। हानिया ये सारा मंजर बेबसी से खड़ी नम आंखों से देख रही थी। फिर उसने गुस्से से अपने हाथ का मुक्का बनाकर दीवार पर मारा और वहां से चली गई। वानिया काफ़ी देर से अपने घुटनों में सर दिए रोते जा रही थी, लेकिन रोते हुए भी उसके हलक से एक आवाज़ भी नहीं निकली थी। अभी उस नकाबपोश आदमी ने उन सबको यही कहा था कि जिसकी हल्की सी आवाज़ आई वो उसके गोली का निशाना होगा। बाबा कहाँ हैं आप? वानिया ने बगैर आवाज़ किए फरियाद की और फिर से रोने लगी। उस वक्त यूनी के कुछ स्टूडेंट को मेन हॉल में बंदूकें तान कर कैद किया गया था, जबकि बाकी के स्टूडेंट शायद ऑडिटोरियम में कैद थे। दो लड़कों को तो वो नकाबपोश वानिया के सामने ही गोली मार चुके थे और वो मंजर याद करके वानिया फिर से फूट फूट कर रोने लगी। किसके रोने की आवाज़ निकली? एक शख्स ने धाड़ कर पूछने पर वानिया ने फ़ौरन अपने दोनों हाथ मुंह पर रख लिए और अपनी सिसकियों का गला घोंटने लगी, लेकिन वो ख़तरनाक शख्स अब उसे ही देख रहा था। तुम खड़ी हो लड़की, उस नकाबपोश ने जब वानिया को कहा तो खौफ से उसकी रूह फना होगी। वो कांपती टांगों पर उठी और सर झुकाकर रोने लगी। नाम क्या है तुम्हारा? उसने वानिया के करीब आकर पूछा। वानिया। पूरा नाम बताओ। उसके गुस्से से चिल्लाने पर वानिया बुरी तरह से सहम गई और खूब कांपने लगी। उसे अपनी मौत आंखों के सामने नजर आ रही थी। वानिया वजदान खान। वानिया के जवाब पर उस आदमी की आंखों में एक चमक आई थी। बैठो और अब आवाज़ ना आए वरना। उस आदमी ने अपनी बड़ी सी बंदूक वानिया के सर पर रखी तो वानिया ने फ़ौरन बैठकर अपना मुंह बहुत ज़ोर से हाथों में दबा लिया, लेकिन दिल ही दिल में वो फिर से अपनी और बाकी सब की सलामती की दुआएं मांग रही थी। हमें बचा लें या अल्लाह पाक, मेरे बाबा को भेज दें, किसी मसीहा को भेज दें हमें बचाने के लिए। उसने रोते हुए दुआ मांगी और फिर से अपने घुटनों में चेहरा छुपा गई।
और कितना वक्त ज़ाया करेंगे हम लोग इस यूनिवर्सिटी में? मेरी बेटी है, अभी तक तो हमें वहाँ होना चाहिए था। वजदान जो गुस्से और कर्ब से बेकाबू हो रहा था, जनरल शहीर को चिल्ला कर कहने लगा, जो खुद भी बहुत परेशान नज़र आ रहे थे। वजदान, वहाँ सिर्फ आपकी नहीं, बहुत से माँ बाप की औलादें हैं और हमें सबको बचाना है। जनरल शहीर ने वजदान के कंधे पर हाथ रखकर कहा। जनरल शहीर बाकी के जनरल मीटिंग में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। एक सिपाही इजाज़त लेकर कमरे में दाखिल हुआ और सैल्यूट करते हुए जनरल शहीर को बताने लगा, हाँ मैं आ रहा हूँ। जनरल शहीर के ऐसा कहने पर वो वहाँ से चला गया तो उन्होंने वजदान को देखा जो बहुत ज़्यादा बेचैन था। तुम फिक्र मत करो, इस मीटिंग में फ़ैसला हो जाएगा कि हम इस मसले का क्या हल निकालें। जनरल शहीर ने अपनी टोपी पहनते हुए कहा और बाहर की तरफ चल दिए। राब्ता हुआ आपका उनसे? चाहे क्या चाहिए क्या उन दहशतगर्दों को? वजदान ने उनके साथ चलते हुए बेचैनी से पूछा तो जनरल शहीर ने गहरा सांस लिया। रागा, उन्हें रागा चाहिए। इतना कहकर जनरल शहीर मीटिंग रूम में चले गए और वजदान बेचैनी से टहलने लगा। रागा के बारे में वो भी जानता था, वो एक इंतहाई ख़तरनाक दहशतगर्द था जिसे बहुत मुश्किलों के बाद आर्मी पकड़ने में कामयाब हुई थी। रागा इतना खुफिया था कि उसका असली नाम तक कोई नहीं जानता था और वो और उसके साथी मुल्क में बहुत से फसाद फैलाने में मुलव्विस रहे थे। लेकिन अब जब वो उनकी गिरफ्त में था तो उसकी आज़ादी के लिए उसके साथी इस किस्म के घटिया कामों पर उतर आए थे। रागा को आज़ाद करना आर्मी के लिए इतना आसान भी नहीं था। वो शख्स मुल्क में होने वाले बुरे कामों के बारे में बहुत कुछ जानता था। उसे आज़ाद करने का मतलब इस सारी मालूमात को भी आज़ाद करना था जिसे अभी तक रागा ने बहुत सा टॉर्चर सहने के बावजूद नहीं बताया था। लेकिन अब दूसरी तरफ भी बहुत से मासूम बच्चों की जानों का सवाल था। अभी वजदान उन्हीं सोचों के ज़ेरे असर था जब तमाम जनरल कमरे से बाहर आए। वजदान बेचैनी से जनरल शहीर की जानिब बढ़ा। फैसला हो गया वजदान, हम इतने बच्चों की ज़िंदगी दाव पर नहीं लगा सकते, हम रागा को आज़ाद कर रहे हैं। जनरल साहब की बात पर वजदान को अफसोस हुआ, लेकिन उस वक्त हिकमत अमली का मुजाहरा यही था। तुम तैयार हो, कुछ देर कुछ ही देर में हम लोग यूनिवर्सिटी के लिए निकलेंगे। वजदान ने परेशानी से उन्हें देखा। कोई और रास्ता नहीं क्या सर? रागा को पकड़ना बहुत बड़ी प्रोग्रेस थी हमारे लिए, और अब क्या हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते? वजदान के सवाल पर जनरल शहीर ने इनकार में सर हिला दिया। नहीं वजदान, मुकाबला करने लगे तो बच्चों की जान पर ख़तरा है, हमें ये नहीं करना, इसीलिए चीफ ऑफ आर्मी का फैसला यही है कि रागा को आज़ाद कर दिया जाए। वजदान ने इस बात में सर हिलाकर उन्हें सैल्यूट किया और वहाँ से चला गया। कर्नल साहब अपने ऑफिस में आए और टोपी उतार कर मेज़ पर रखी। काफ़ी सोचने के बाद उन्होंने अपना मोबाइल पकड़ा और एक नंबर मिलाने लगे। एजेंट पी, प्लान बी के हिसाब से चलना होगा, जनरल शहीन ने माथा सहलाते हुए आहिस्ता से कहा। All right sir, agent P ने कॉन्फिडेंस से कहा तो जनरल साहब ने फ़ोन बंद किया और गहरा सांस लेते हुए परेशानी के आलम में ऑफिस से बाहर निकले।
जनरल शहीर उस काल कोठरी में दाखिल हुए जहां रागा को कैद किया गया था। ज़ख्मों से चूर वो शख्स अभी भी गरूर के आलम में फर्श पर बैठा जनरल शहीर को मुस्कुराते हुए देख रहा था। क्या हुआ फौजी, कोई नया तरीका सोच कर आया है क्या मेरी ज़ुबान खुलवाने का? रागा ने हंसते हुए पूछा तो जनरल साहब का दिल किया कि उसका मुंह तोड़ दें। हम तुम्हें आज़ाद कर रहे हैं रागा। इस बात पर रागा ने चेहरे पर आते लंबे बाल हटाते हुए जनरल को हैरत से देखा, फिर कहकहे लगाकर हंसना शुरू कर दिया। ओए लाले की जान, छा गए ना मेरे दोस्त। मैंने तो कहा था जनरल कि एक दिन तू खुद रागा को यहाँ से निकालेगा और देख आज वो दिन आ ही गया। हा हा हा, जीत गया रागा जनरल, रागा जीत गया। अचानक रागा अपनी बेड़ियों समेत उठा और जनरल शहीर के सामने खड़ा हो गया। अब यहाँ से बाहर जाते ही रागा पहले से भी बड़ी दहशत बनेगा जनरल, देख लेना तुम। रागा ने खबासत से मुस्कुराते हुए कहा और मुड़कर वापस दीवार की तरफ चल दिया। हाँ रागा, तुम जीत गए, लेकिन तुम्हारी ये जीत तुम्हारी ज़िंदगी की तरह कितनी आर्जी है इसका तुम्हें बहुत जल्द अंदाज़ा हो जाएगा। पाक फौज के जवान सर पर कफन बांध कर आते हैं अपने घरों से रागा, फिर वो तुझ जैसे शैतान या उसके चेलों से नहीं डरते। रागा ने मुड़कर जनरल शहीर को देखा, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो जीत गए तो गाजी कहलाएंगे और अगर हार गए ना रागा तो भी वतन के झंडे में लिपट कर दफन होना उनके लिए सबसे बड़ी जीत होती है। जनरल शहीर की बातों पर रागा के होंठों पर बस एक तंजिया मुस्कान आई थी। जनरल साहब साथ आए सिपाहियों की जानिब मुड़े। गिरफ्त में ले लो इसे और चलो जितनी जल्दी हो सके हमें यूनिवर्सिटी पहुंचना है। सिपाहियों ने रागा को अपनी गिरफ्त में ले लिया और उसे लेकर बाहर आए जहां फौज की गाड़ी उनका इंतज़ार कर रही थी। रागा को उस गाड़ी में बिठाया गया और बहुत सी गाड़ियां उस गाड़ी के आगे पीछे चलती हुई वहां से जाने लगीं। फौज रागा को लेकर निकल चुकी है, कॉल कुछ ही देर में वो वहाँ वहाँ पर पहुंच जाएंगे। फौज की वर्दी में छुपे एक गद्दार ने अपने साथी को खबर दी और फिर वो भी अपने सरदार की आज़ादी पर खुशी से मुस्कुरा दिया।